Hello everyone, UP PGT practice set से जुड़ी हुई ये क्लास है एंड uh, इससे पहले जितने भी क्लासेस हो चुकी हैं उन सभी का फोल्डर बना दिया गया है जो कि आपको चैनल के प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। क्लास स्टार्ट हो इससे पहले आप सभी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर ज़रूर कर दीजिए। समाजशास्त्र से संबंधित यहाँ पर सभी परीक्षाओं के लिए देखिए आप सभी के लिए प्रैक्टिस सेट एंड SOCIOLOGY के जो नोट्स हैं ये यहाँ पर प्रोवाइड कराए जा रहे हैं पीडीएफ फॉर्मेट में। यहाँ पर प्रश्नों की संख्या 1000 से ज़्यादा है, इसका जो प्राइस है 199 है। 1000 से ज़्यादा प्रश्न है, इसका जो रुपए है एक सौ निन्यानबे रुपये है। इसके अलावा 300 से ज़्यादा जो यहाँ पर एमसीक्यूज़ दिए गए हैं, इन एमसीक्यूज़ में आपको जो महत्वपूर्ण समाजशास्त्री हैं उनसे संबंधित प्रश्न देखने को मिलेंगे, जिसमें कि भारतीय समाजशास्त्री भी शामिल है और उन सभी के द्वारा उनके जो सिद्धांत, अवधारणाएं और उनकी जो महत्वपूर्ण पुस्तकें हैं परीक्षा की दृष्टि से जो उपयोगी हैं, वे आपको प्रश्नों के अलावा अलग से पीडीएफ में देखने को मिलेगी और उसका जो प्राइस है 120 है। बात की जाए समाजशास्त्र के नोट्स की, चूँकि ये नोट्स समाजशास्त्र से संबंधित सभी परीक्षाओं को ध्यान में रखकर तैयार किए गए हैं, क्योंकि सिलेबस लगभग एक जैसा होता है, बहुत थोड़ा बहुत ही अंतर होता है, तो आप उसे ले सकते हैं। और इसका जो प्राइस है 399 है। कोई भी जुड़ी हुई आप प्रश्न इससे संबंधित कुछ पूछना चाहते हैं तो यहाँ पर व्हाट्सएप दिया गया है, व्हाट्सएप का नंबर है सात सौ नब्बे पाँच सौ पचपन अड़तीस इक्यावन, इस पर मैसेज करके पूछ सकते हैं। पेमेंट प्रोसेस यहाँ पर यूपीआई आईडी है, इस पर पेमेंट करना है और उसका स्क्रीनशॉट दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर देना है, जिससे आपको पीडीएफ प्रोवाइड हो जाएगी। और बात की जाए यहाँ पर नोट्स की, तो नोट्स में कौन-कौन से टॉपिक्स शामिल है आप यहाँ पर देख सकते हैं। ये सारे टॉपिक्स हैं आपको इस पीडीएफ में मिल जाएंगे, जिसका प्राइस 399 है। ठीक है, आगे यहाँ पर देख लेते हैं, ये रिवीजन टाइम के लिए नोट्स आप सभी के लिए तैयार किए गए हैं। वन लाइनर है, ठीक है, चूंकि ये वन लाइनर है तो ये ध्यान रखिएगा। इसमें आपको देखने को मिलेंगे समाजशास्त्र के जो महत्वपूर्ण कथन है, समाजशास्त्रियों द्वारा जो फील्ड वर्क यानी क्षेत्रीय अध्ययन किया गया है, जनजातियों और उनके युवा गृह आपको इसमें देखने को मिलेंगे। संविधान के वे कौन से प्रमुख अनुच्छेद और अनुसूचियां हैं जिनसे संबंधित प्रश्न आपको देखने को मिलते हैं, तो आपको सारे अनुच्छेद और सारी जो अनु, अनुसूचियां हैं जो महत्वपूर्ण हैं वे आपको इसमें मिलेंगी। महिलाओं के उनके विकास, उनके कल्याण के लिए जो कार्य किए गए हैं वे आपको इसमें मिल जाएंगे। महत्वपूर्ण अधिनियम इसमें आपको मिलेंगे देखने को और जो समाजशास्त्र के महत्वपूर्ण पुस्तकें अवधारणाएं वे आपको इसमें मिल जाएंगी। इसका जो प्राइस है दो सौ उनचास रुपये है, ठीक है, आप इसे ले सकते हैं। बहुत सारे बच्चे ले, ले चुके हैं। और यहाँ पर हायर एग्जाम के लिए, जैसे कि आप सभी को पता है, आयोग की तरफ से ये सूचना बताया गया है, पेपर में भी आपने कई सारे पेपर्स में भी देखा होगा, टेलीग्राम चैनल पर भी आपको बता दिया गया था कि जो परीक्षा की तिथियां हैं, डेट्स हैं, वो घोषित हो चुकी हैं। ठीक है, तो आप यहाँ पर आ, आपके जो हायर का एग्जाम है ASSISTANT PROFESSOR के लिए, तो उसका जो जीएस पेपर है, फर्स्ट पेपर है, उसके लिए प्रैक्टिस सेट है। यहाँ पर एक हज़ार से ज़्यादा प्रश्न है और इसका जो प्राइस है वन नाइन्टी नाइन है। इसका जो प्राइस है कितना रखा गया है, वन नाइन्टी नाइन है। आप यहाँ पर टॉपिक्स देख सकते हैं, सारे टॉपिक्स इसमें आपको मिल जाएंगे। ठीक है, तो आप में से जितने भी लोग लेना चाहें ले सकते हैं। कोई भी जानकारी चाहे तो यहाँ पर व्हाट्सएप नंबर दिया गया है, व्हाट्सएप नंबर भी वही सेम है, उस पर आप मैसेज करके पूछ सकते हैं। जो हायर वाला एग्जाम है ASSISTANT PROFESSOR का है, उसकी जो डेट्स बताई गई हैं नौ फरवरी और दस फरवरी बताई गई है। और जबकि जो आपका पीजीटी का एग्जाम है वो परीक्षा आपकी चार फरवरी सॉरी चार अप्रैल व पाँच अप्रैल को बताई गई है होगी। हालांकि ये अपना जो आयोग है ये कैलेंडर जारी करेगा, उसमें डेट्स मेंशन होंगी। ठीक है, चलिए अब शुरू कर लेते हैं। पहला प्रश्न है यहाँ पर, निम्न में से किसने निष्कर्ष निकाला है कि आज संरचनात्मक ढंग से परिवार केंद्रीय है और प्रकार्यात्मक ढंग से संयुक्त परिवार है। विकल्प यहाँ पर देख लीजिए, मिल्टन सिंगर हैं, आईपी देसाई हैं, आरडी लेमर्ट है, के एम कपाड़िया यहाँ पर दिए गए हैं। तो इस प्रश्न का यहाँ पर सही उत्तर क्या हो जाएगा? किसका यह कहना है कि आज संरचनात्मक ढंग से परिवार केंद्रीय है और प्रकार्यात्मक ढंग से परिवार संयुक्त है? तो यहाँ पर इस प्रश्न का सही उत्तर आईपी देसाई हो जाएगा। विकल्प बी यहाँ पर इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। प्रश्न है, किसने संघर्ष को समाज का महत्वपूर्ण तत्व नहीं माना? Simmel, Parsons, MacIver and Page, Emile Durkheim यहाँ पर विकल्प दिए गए हैं। संघर्ष को समाज का महत्वपूर्ण तत्व इनमें से किसने नहीं माना? तो क्या हो जाएगा यहाँ पर? यहाँ पर इस प्रश्न का सही उत्तर पार्सन्स हो जाएगा। विकल्प यहाँ पर बी हो जाएगा सही। प्रश्न है, या तर्क किसने प्रस्तुत किया है कि परिवार को सर्वोत्तम रूप से एक संघर्ष के केंद्र के रूप में समझा जा सकता है? क्लोवॉट, हॉटमैन, गोरे, कपाड़िया यहाँ पर विकल्प दिए गए हैं। परिवार को सर्वोत्तम रूप से एक संघर्ष के केंद्र के रूप में समझा जा सकता है, यह कहना इनमें से किसका है? यहाँ पर सही क्या होगा? हॉटमैन होगा। हॉटमैन यानी कि विकल्प बी यहाँ पर इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। प्रश्न है, एकल विवाह प्रादुर्भाव पुरुषों और महिलाओं को वैवाहिक बंधन में बांधने के लिए नहीं बल्कि निजी संपत्ति की रक्षा करने के लिए हुआ था, या क्या किसके द्वारा कहा गया है? Westermarck, MacIver and Page, Frederick Engels, GP Murdoch यहाँ पर विकल्प हैं। एकल परिवार का प्रादुर्भाव पुरुषों और महिलाओं को वैवाहिक बंधन में बांधने के लिए नहीं बल्कि निजी निजी संपत्ति की रक्षा करने के लिए हुआ था, यह किसके द्वारा कहा गया है? Westermarck, MacIver and Page, Frederick Engels, GP Murdoch यहाँ पर विकल्प हैं। तो सही क्या हो जाएगा यहाँ पर? एंजल्स हो जाएगा। ऑप्शन सी यहाँ पर इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। प्रश्न है, पुस्तक है इंडिया यूनिटी इन डाइवर्सिटीज किसकी है? विकल्प हैं DP Mukherjee, Radha Kamal Mukherjee, Yogesh Atal, Talcott Parsons. India unity in diversities पुस्तक के लेखक कौन है?
सही यहाँ पर क्या होगा, किसके द्वारा यह पुस्तक लिखी गई है? ये योगेश अटल की पुस्तक है, इंडिया यूनिटी इन डाइवर्सिटीज, ठीक है, योगेश अटल होगा। ऑप्शन सी यहाँ पर इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। प्रश्न है, क्रांतियां इतिहास की इंजन है या किसके द्वारा कहा गया है? Pareto, Karl Marx, R Desai या फिर ई ए रॉस। क्रांतियां इतिहास की इंजन है या किसका कहना है? तो यहाँ पर क्या होगा सही? कार्ल मार्क्स होगा। विकल्प बी यहाँ पर इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। कार्ल मार्क्स इनको कंप्लीट कराया जा चुका है। आपको थिंकर से जुड़ी हुई क्लासेस का अलग से फोल्डर मिल जाएगा। जितनी भी क्लासेस हुई अभी तक उन सभी का फोल्डर आपको चैनल के प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, आप वहां से उन टॉपिक्स को कंप्लीट कर सकते हैं। अब यहाँ पर प्रश्न देखिए, किसका तर्क है कि जाति सोपान क्रम की अभिव्यक्ति है बजाय स्त्रीकरण के? ल्यूडियोमो, Spencer, F G Bailey, M N Srinivas यहाँ पर विकल्प दिए गए हैं। जातीय सोपान क्रम की अभिव्यक्ति है बजाय स्त्रीकरण के, यह इनमें से किसके द्वारा कहा गया है? तो यहाँ पर सही होगा ल्यूडियोमो, ठीक है, ल्यूडियोमो होगा। विकल्प ए यहाँ पर इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखते हैं प्रश्न, इनमें से कौन सही सुमेलित नहीं है? देखिए यहाँ पर सारे कॉन्सेप्ट्स हैं। जेमिन शैफ्ट, जेमिन शैफ्ट एंड जेसल शैफ्ट वाला कॉन्सेप्ट टॉनीस के द्वारा दिया गया है। पवित्र और लौकिक की बात वे, बेकर है यहाँ पर विकल्प में। प्रदत्त व उपलब्धि यहाँ पर प्रस्तुति की बात हो रही है ना, प्रदत्त व अर्जित प्रस्तुति लिंटन, अंतः समूह बाह्य समूह कूले। तो यहाँ पर क्या होगा आप सभी जानते हैं, आपको ये कई बार बताया गया है, in group and out group का जो कॉन्सेप्ट है वह कूले का नहीं है, किसका है? समनर का है। किसने दिया है? समनर का दिया है। आपको जो नोट्स दिए गए हैं उनमें सारे कॉन्सेप्ट्स आपको देखने को मिलेंगे, जिन्होंने लिया है उन सभी ने देखा होगा। और कॉन्सेप्ट से जुड़ी क्लास तो कई बार आई थिंक दो या तीन बार ली भी जा चुकी है, जिसका फोल्डर आपको चैनल के प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। दो सौ से ज़्यादा कॉन्सेप्ट्स आपको क्लास में कराए गए थे, ठीक है। चलिए आगे यहाँ पर देख लीजिए, पुस्तकें हैं, सोसाइटी है, द सोशल ऑर्डर है, ह्यूमन सोसाइटी है, इनविटेशन टू SOCIOLOGY है। तो यहाँ पर इस प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा? बात की जाए मैकेवर की पुस्तक की, तो यहाँ पर सोसाइटी किसकी है? मैकेवर की है। द सोशल ऑर्डर किसकी है? रॉबर्ट बियरस्टेड की है। द सोशल ऑर्डर यहाँ पर किसकी हो जाएगी? रॉबर्ट बियरस्टेड की हो जाएगी। इसे ठीक कर लीजिएगा, बी का यहाँ पर एक सेकेंड रुकिएगा, यहाँ पर द सोशल ऑर्डर किसकी हो जाएगी? रॉबर्ट बियरस्टेड की हो जाएगी, ठीक है। यहाँ पर the social order Robert Bierstedt की हो जाएगी। पीटर बर्जर की बात की जाए तो इनविटेशन टू SOCIOLOGY, एक सेकेंड आप चल रहा है, ठीक है। द सोशल ऑर्डर किसकी है? रॉबर्ट बियरस्टेड की है। डेविस की ह्यूमन सोसाइटी हो जाएगी। पीटर बर्जर की इनविटेशन टू SOCIOLOGY हो जाएगी, ठीक है। तो इसे फोर्थ यहाँ पर देख लीजिए, मैकेवर की सोसाइटी हो जाएगी, डेविस की हो जाएगी ह्यूमन सोसाइटी, और पीटर बर्जर की क्या हो जाएगी? इनविटेशन टू SOCIOLOGY, और रॉबर्ट बियरस्टेड की क्या हो जाएगी? द सोशल ऑर्डर. यानी कि ऑप्शन ए यहाँ पर इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। प्रश्न है अविद्यालयीकरण संबंधित है Ivan Illich, Paulo Freire, A और बी दोनों से, या फिर भगवान दास। तो यहाँ पर अविद्यालयीकरण इनमें से किससे संबंधित होगा? इवान इलिच और पॉलो फ्रेरी ये दोनों से ही संबंधित है, यहाँ पर विकल्प सी हो जाएगा सही। प्रश्न है माइंड एंड सोसाइटी कृति किसकी है? George Herbert Mead, Margaret Mead, Pareto, Ralph Linton. Mind and society. अच्छा, जॉर्ज हर्बर्ट मीड की बुक का नाम क्या था? माइंड सेल्फ एंड सोसाइटी था, ठीक है, माइंड सेल्फ एंड सोसाइटी था जॉर्ज हर्बर्ट मीड की बुक का नाम। यहाँ पर माइंड एंड सोसाइटी है, माइंड एंड सोसाइटी किसकी हो, किसका हो जाएगा? पैरेटो का हो जाएगा। पैरेटो की ये बुक है माइंड एंड सोसाइटी। पैरेटो ने सामाजिक परिवर्तन से संबंधित अभिजात वर्ग का परिभ्रमण का सिद्धांत दिया था। इन्होंने क्रिया के दो प्रकार भी बताए थे, तार्किक क्रिया और अतार्किक क्रिया। तो यहाँ पर माइंड एंड सोसाइटी किसकी हो जाएगी? पैरेटो की बुक हो जाएगी। और इसके अलावा जो यहाँ पर एम मीड है, मॉर्गेट मीड, इनकी बुक का नाम मेल एंड फीमेल है, मेल एंड फीमेल, ठीक है, अक्सर पूछ ली जाती है तो इसे याद रखेंगे आप। प्रश्न है डॉक्टर एस सी दुबे ने गांवों का वर्गीकरण किया है, निम्न में से पहचान करें। गांवों का वर्गीकरण इनमें से किसके आधार पर किया? देखिए ऑप्शंस है आकार, जनसंख्या और भू क्षेत्र के आधार पर, प्रजाति तत्व और जातियों के आधार पर, भूमि के स्वामित्व के आधार पर, अधिकार और सत्ता के आधार पर। तो दुबे के द्वारा जो गांवों का वर्गीकरण किया गया है इनमें से किसके आधार पर किया गया है? तो यहाँ पर क्या होगा, कौन सा विकल्प सही हो जाएगा? ये सारे सही होंगे, अधिकार और सत्ता के आधार पर, भूमि के स्वामित्व के आधार पर, प्रजाति तत्व और जाति के आधार पर, और आकार, जनसंख्या और भू क्षेत्र के आधार पर, इन सभी के आधार पर गांवों का वर्गीकरण किया है, वर्गीकरण किया है दुबे ने, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा, विकल्प बी यहाँ पर सही हो जाएगा। प्रश्न है जनजा जनरीतियों, प्रथाओं और रूढ़ियों का स्थायी ढांचा क्या है? समिति, समाज, संस्था या फिर समूह। जनरीतियों, प्रथाओं और रूढ़ियों का जो स्थायी ढांचा होता है उसे हम क्या कहते हैं? क्या कहेंगे उसे हम? संस्था कहेंगे। संस्था के विकास की जो अवधारणा है वो किसके द्वारा दी गई है? समनर के द्वारा दी गई है, आपको बताया गया था। इसके अलावा अगर बात की जाए संस्थाकरण की, ठीक है, संस्थाकरण की जो अवधारणा है वो किसने दी है? पार्सन्स ने दी है, ठीक है। संस्थाकरण की जो अवधारणा है वो किसने दी है? पार्सन्स ने दी है। जितनी भी बातें आपको क्लास में बताई जाती हैं उन्हें अच्छे से याद कर लिया करिए, उनके, उनको फैक्ट्स जो आपको बताए जाते हैं उन सभी को नोट कर लिया करिए, क्योंकि एग्जाम में उस तरीके से प्रश्न पूछे जाते हैं। अब यहाँ पर देखिए प्रश्न है, संस्कृतिकरण को अग्रिम समाजीकरण की प्रक्रिया किसने कहा?
ए के सरन, योगेंद्र सिंह, योगेश अटल, दीपांकर गुप्ता यहाँ पर विकल्प है। संस्कृतिकरण को अग्रिम समाजीकरण की प्रक्रिया इनमें से किसने कहा है? तो यहाँ पर सही क्या होगा? संस्कृतिकरण अग्रिम समाजीकरण की प्रक्रिया है, ये किसके द्वारा कहा गया है? योगेंद्र सिंह के द्वारा कहा गया है। योगेंद्र सिंह विकल्प बी यहाँ पर सही हो जाएगा। बात की जाए संस्कृतिकरण किसकी अवधारणा है? एम एन श्रीनिवास की अवधारणा है। एम एन श्रीनिवास की अवधारणा है। संस्कृतिकरण कैसी प्रक्रिया किसे कहते हैं? तो इसमें कोई निम्न हिंदू जाति या जनजाति किसी उच्च या द्विज जाति की रीति रिवाज, उनकी प्रथाओं, उनका उनकी जो धार्मिक कर्मकांड है उनका अनुकरण करती है और ये अनुकरण कई पीढ़ियों तक चलता है ताकि उनका जो जाति पदक्रम में जो स्थान है वो पहले से बेहतर हो सके। यही इनकी संस्कृतिकरण की प्रक्रिया। ये स्टेटमेंट दे देते हैं और फिर पूछते हैं कि यह प्रक्रिया कौन सी कहलाती है, ठीक है। तो इस तरीके से बताना होता है। तो ये कॉन्सेप्ट किसका हो जाएगा? एम एस श्रीनिवास की यह अवधारणा है। किस पुस्तक में एम एस श्रीनिवास ने अवधारणा दी, इस तरीके से भी प्रश्न पूछा जाता है। तो पुस्तक का नाम क्या है? Religion and society among the Coorgs of South India. इस पुस्तक में एम एस श्रीनिवास ने संस्कृतिकरण की अवधारणा दी थी। चलिए आगे देख लेते हैं। प्रश्न है निम्नलिखित में से कौन एक समिति की विशेषता नहीं है? तो देखिए यहाँ पर विकल्प हैं। इसका एक उद्देश्य होता है, औपचारिक नियम, सहयोग और स्थायी प्रकृति। तो समिति की विशेषता नहीं है बताना है। तो उद्देश्य होता है इसका, ठीक है, कुछ उद्देश्यों को प्राप्त करने के लिए समिति का गठन किया जाता है, औपचारिक नियम पाए जाते हैं, सहयोग होता है और अस्थायी प्रकृति होती है। स्थायी प्रकृति नहीं होती है बल्कि अस्थायी प्रकृति होती है, ऐच्छिक सदस्यता होती है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा? विकल्प डी यहाँ पर इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। चलिए आगे देख लेते हैं। प्रश्न है मर्डॉक के अनुसार कितने संबंधित द्वितीयक नातेदारी की श्रेणी में आते हैं? मर्डॉक ने तीन तरह की नातेदारी की बात की थी, प्राथमिक, द्वितीयक, तृतीयक। तो यहाँ पर देखिए द्वितीयक पूछा जा रहा है, तो द्वितीयक में कितने बताए थे? जो प्राथमिक नातेदारी की श्रेणी थी उसमें आठ बताए थे नातेदार, जो द्वितीयक नातेदारी की श्रेणी है उसमें थर्टी थ्री बताए थे, और जो तृतीयक नातेदारी की श्रेणी है उसमें वन फिफ्टी वन, एक सौ इक्यावन इन्होंने बताए थे मर्डॉक ने। तो यहाँ पर द्वितीयक है तो यहाँ पर विकल्प क्या हो जाएगा? ए सही हो जाएगा। ये से सारे जो आपको आठ, तैंतीस और एक सौ इक्यावन है ये आपको याद होने चाहिए, क्योंकि कभी-कभी प्राथमिक पूछ लेता है, कभी द्वितीयक, कभी तृतीयक, इस तरीके से पूछता है, ठीक है। तो यहाँ पर थर्टी थ्री होगा, ऑप्शन ए यहाँ पर इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। चलिए अब यहाँ पर देखिए प्रश्न है निम्नलिखित में से कौन विज्ञानों के वर्गीकरण के लिए जाना जाता है? Durkheim, Weber, Spencer, Auguste Comte. क्या होगा? विज्ञानों का जो वर्गीकरण है इनमें से किसके द्वारा किया गया है? किसने विज्ञान का वर्गीकरण दिया था? अगस्त कॉम्ट ने। अगस्त कॉम्ट जो कि समाजशास्त्र के जनक हैं, इनके गुरु कौन थे? सेंट साइमन थे। एक प्रश्न इस तरीके से भी पूछा जाता है, अगस्त कॉम्ट के जो गुरु हैं या परामर्शदाता हैं वो कौन थे? सेंट साइमन थे, ठीक है। एक प्रश्न इस तरीके से पूछा जाता है। इन्होंने विज्ञानों का वर्गीकरण दिया था। सबसे पहले किसकी बात की थी? गणित शास्त्र की, फिर उसके बाद खगोल शास्त्र की, फिर भौतिक शास्त्र की बात की, फिर उन्होंने रसायन शास्त्र की बात की थी, फिर जीव विज्ञान और आखिरी में इन्होंने समाजशास्त्र की बात की थी। चलिए, और इस तरीके से भी पूछते हैं समाजशास्त्र का क्रम या सही क्रम में लगाने को आ जाता है, ठीक है, तो इसे आप याद रखिएगा। सबसे पहले मैथ्स की बात की, फिर उसके बाद एस्ट्रोनॉमी यानी कि खगोल शास्त्र की, फिर उसके बाद फिजिक्स भौतिक शास्त्र, फिर केमिस्ट्री रसायन शास्त्र, फिर बायोलॉजी यानी जीव विज्ञान और आखिरी में Sociology यानी कि समाजशास्त्र की उन्होंने बात की थी। चलिए आगे देखते हैं प्रश्न, जाति का आधार क्या है? धर्म, जन्म, प्रतिष्ठा, अनुष्ठान। तो सभी जानते हैं जाति का आधार क्या है, जन्म है, और जाति प्रदत्त परिस्थिति के अंतर्गत आएगी, ठीक है, प्रदत्त परिस्थिति के अंतर्गत ये आ जाएगी। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा विकल्प, यहाँ पर विकल्प हो जाएगा, विकल्प बी सही हो जाएगा, जन्म, ठीक है। चलिए आगे देख लेते हैं। प्रश्न है, परिस्थिति और संविदा के आधार पर समाजों का वर्गीकरण किसने प्रस्तुत किया? Henry Mann, Robert Redfield, Emile Durkheim, Karl Marx. तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, परिस्थिति और संविदा के आधार पर समाजों का जो वर्गीकरण है इनमें से किसने किया था? तो क्या हो जाएगा यहाँ पर, कौन सा विकल्प यहाँ पर सही होगा? यहाँ पर जन्म है, बी होगा यहाँ पर। अब यहाँ पर परिस्थिति और संविदा के आधार पर समाज का वर्गीकरण किसने किया? तो किसने किया था? हेनरी मैन ने किया था। ऑप्शन ए यहाँ पर सही होगा। प्रश्न है, संरचनात्मक प्रकार्यात्मक दृष्टिकोण से विचलन का अध्ययन किसने किया? विचलन की बात हो रही है, विचलन का अध्ययन संरचनात्मक प्रकार्यात्मक दृष्टिकोण से किसने किया? विकल्प में Kingsley Davis, Sutherland, R K Merton, W E Murray यहाँ पर हैं। तो क्या हो जाएगा, संरचनात्मक प्रकार्यात्मक दृष्टिकोण से विचलन का अध्ययन किसने किया है? तो किसने किया था? मर्टन ने किया था, रॉबर्ट किंग मर्टन ने किया था। यहाँ पर विकल्प सी सही होगा, मर्टन। प्रश्न है, मैसूर के वांगला गांव का अध्ययन किसने किया? M N Srinivas, B R Chauhan, T S Epstein, T H Marshall. Mysore के वांगला गांव पर अध्ययन किसने किया? फील्ड वर्क से जुड़े हुए भी प्रश्न पूछे जाते हैं, किसका कहाँ पर अध्ययन रहा है और या अध्ययन करके उन्होंने क्या निष्कर्ष निकाला, इस तरीके से भी पूछा जाता है। आपको जो नोट्स प्रोवाइड कराए गए हैं उसमें वे सभी देखने को मिल जाएगा। और आप में से जितने लोगों का भी हायर का एग्जाम है तो उसके लिए practice set first paper GS के लिए प्रैक्टिस सेट अभिषेक सर के द्वारा तैयार किया गया है, तो आप उसे ले सकते हैं। आगे क्लास स्टार्ट होने से पहले आपको दिखाया गया था, सारे जो टॉपिक्स हैं वो सभी उसमें मेंशन किए गए थे, आप देख सकते हैं, ठीक है। और जो व्हाट्सएप नंबर है उसमें कोई भी जानकारी चाहे तो आप पूछ सकते हैं। तो यहाँ पर क्या होगा, मैसूर के वांगला गांव का अध्ययन इनमें से किसने किया था? टी एच एप्स्टीन ने किया था। यहाँ पर विकल्प सी होगा सही। प्रश्न है, मैलिनोव्स्की ने किस सिद्धांत का प्रतिपादन किया? प्रकारवाद, संरचनावाद, द्वंद्वात्मक या फिर उद्विकास। तो मैलिनोव्स्की ने इनमें से किस सिद्धांत का प्रतिपादन किया था?
तो यहाँ पर राइट क्या होगा? प्रकारवाद हो जाएगा, ठीक है। मेलानोवस्की को व्यक्तिवादी प्रकारवादी माना जाता है, तो यहाँ पर क्या होगा? ऑप्शन ए हो जाएगा सही। प्रश्न है, तमिलनाडु के तंजावुर जिले में मार्क्स के उत्पादन पद्धति के अवधारणात्मक संदर्भ में अध्ययन किसने किया? Ramakrishna Mukherjee, A R Desai, Kathleen Gough, Max Weber. Tamil Nadu के तंजावुर जिले में मार्क्स के उत्पादन पद्धति के अवधारणात्मक संदर्भ में अध्ययन किसने किया? Ramakrishna Mukherjee, A R Desai, Kathleen Gough, Max Weber. अच्छा, आप में से जितने लोगों का भी mp सेट का एग्जाम है तो वे सभी दोपहर में 12 बजे क्लास होती है, मंडे टू सैटरडे जो कि चलती है, आप उसे ज्वाइन कर सकते हैं, देख सकते हैं। तो यहाँ पर क्या होगा? तमिलनाडु के तंजावुर जिले में मार्क्स के उत्पादन पद्धति के अवधारणात्मक संदर्भ में अध्ययन इनमें से किसके द्वारा किया गया था? कैथलीन गफ के द्वारा किया गया था। विकल्प सी यहाँ पर सही होगा। प्रश्न है, किसने कहा है कि सामाजिक नियंत्रण समाजीकरण की प्रक्रिया का ही विस्तार है? विकल्प देख लीजिए, ग्रीन है, गिटलर है, फिचर है, कोले है। सामाजिक नियंत्रण समाजीकरण की प्रक्रिया का ही विस्तार है, इनमें से किसके द्वारा कहा गया है? तो यहाँ पर सही क्या होगा? फिचर होगा। फिचर होगा, ऑप्शन सी यहाँ पर इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है, फिचर यहाँ पर सही है। प्रश्न है, सोशल मोबिलिटी पुस्तक के लेखक कौन है? हॉब हाउस है, एंथोनी गिडेंस है, सोरोकिन है, डेनियल लर्नर है। सोशल मोबिलिटी किसकी बुक हो जाएगी? सोरोकिन की हो गई, ठीक है, सोरोकिन की ये बुक है। सोरोकिन ने ही सबसे पहले सामाजिक गतिशीलता की बात की थी, 1927 में ये पुस्तक आती है। चलिए आगे देख लेते हैं। प्रश्न है, निम्न में से कौन सा युग्म सही नहीं है? सावयवी एकता दुर्खीम, प्रतिमान परिवर्त पार्सन्स, आत्मदर्पण दर्शन कूले, व्यक्तिवादी प्रकारवाद मर्टन। तो यहाँ पर कौन सा युग्म सही नहीं है यह पूछा जा रहा है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? यहाँ पर व्यक्तिवादी प्रकारवाद में मर्टन नहीं होंगे बल्कि मैलिनोवस्की होंगे। कौन होंगे? मैलिनोवस्की होंगे, ठीक है। मैलिनोवस्की ने आवश्यकता का सिद्धांत दिया था जिसमें तीन तरह की आवश्यकताएं बताई थी, प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक। और इन सभी आवश्यकताओं की पूर्ति का साधन मैलिनोवस्की ने संस्कृति को बताया था। संस्कृति किस तरीके से मानवीय आवश्यकताओं को पूरा करने में योगदान देती है, उसी के परिप्रेक्ष्य में इन्होंने फंक्शन यानी कि प्रकार की बात की थी। चलिए आगे देख लेते हैं। कार्ल मार्क्स द्वारा दिए गए निम्न समाज के क्रम को व्यवस्थित करना है, सही क्रम में लगाना है। तो अक्सर इस तरीके से प्रश्न आता है, तो इसे अच्छे से देखा करिए। यहाँ पर क्या होगा? यहाँ पर विकल्प डी होगा, आदिम समाज, प्राचीन समाज, सामंतवादी समाज और फिर आखिरी में पूंजीवादी समाज, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा? विकल्प डी सही हो जाएगा। प्रश्न है, निम्न में से कौन सा सामाजिक नियंत्रण का स्वरूप नहीं है? चेतन एवं अचेतन, सहयोग एवं संघर्ष, प्रत्यक्ष एवं अप्रत्यक्ष, सकारात्मक और नकारात्मक। तो सामाजिक नियंत्रण का स्वरूप नहीं है। सामाजिक नियंत्रण, सोशल कंट्रोल, इस टॉपिक को भी कंप्लीट कराया जा चुका है। तो यहाँ पर क्या होगा? यहाँ पर विकल्प बी हो जाएगा सहयोग एवं संघर्ष, ठीक है, सहयोग एवं संघर्ष होगा, विकल्प बी यहाँ पर सही हो जाएगा। यहाँ पर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है चेतन और अचेतन सामाजिक नियंत्रण की बात किसके द्वारा की गई, प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष सामाजिक नियंत्रण की बात किसने की, सकारात्मक और नकारात्मक सामाजिक नियंत्रण की बात किसने की थी, ठीक है। कमेंट बॉक्स में ये तीनों आपको बताने हैं किसके द्वारा ये बताए गए थे। अब यहाँ पर प्रश्न देखिए, निम्न में से कौन सा उदाहरण क्षैतिज गतिशीलता का है? विकल्प है यहाँ पर स्कूल अध्यापक का प्रधानाध्यापक बनना, पुत्र का पिता से अधिक शिक्षा प्राप्त करना, एक जिलाधिकारी का दूसरे जिले में स्थानांतरण करना, एक पी एक पीसीएस अधिकारी का आईएएस अधिकारी नामित होना। तो क्षैतिज गतिशीलता, आप देखिए सबसे पहले सामाजिक गतिशीलता की बात जो की गई थी व्यवस्थित तरीके से इसका जो वर्णन किया था सोरोकिन ने किया था। क्षैतिज गतिशीलता की बात सोरोकिन के द्वारा की गई थी। और क्षैतिज गतिशीलता के बारे में आपको क्या कहा गया था कि इसमें व्यक्ति के पद में कोई परिवर्तन नहीं आता है, उसके स्थान में परिवर्तन हो सकता है। तो यहाँ पर एक जिलाधिकारी का दूसरे जिले में स्थानांतरण, तो यहाँ पर विकल्प सी होगा सही। आखिरी प्रश्न है, भारत में समन्वित जनजाति विकास परियोजना आरंभ की गई, किस वर्ष की गई? अब यहाँ पर विकल्प देख लीजिए, 1975 है, 1980 है, उन्नीस सौ तिरासी और उन्नीस सौ सत्तासी, 1975, 1980, 1983, 1987। तो भारत में समन्वित जनजाति विकास परियोजना कब शुरू की जाती है? तो यहाँ पर क्या होगा, 1980, 1980, यहाँ पर विकल्प बी होगा सही। तो आज के इस क्लास में बस इतना ही। आई होप ये आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक करिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड इस वीडियो को जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर भी ज़रूर करिएगा।